दोस्तों, आज का वीडियो OEX की माइनिंग करने वाले जितने भी यूजर हैं सभी के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इस वीडियो को आपने नहीं देखा तो आपने OEX की जितनी भी माइनिंग की है वो सभी की सभी माइनिंग आपकी लॉस हो जाएगी, क्योंकि इस वीडियो में आपको वो पॉइंट बताने वाले हैं जिससे आपको OEX का विड्रॉल ईजीली मिल जाए। जो आपने माइनिंग की है वो माइनिंग आपको यहाँ पर दिखेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं 8155 OEX की माइनिंग हो चुकी है। आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, कैसे आपने ये पूरा प्रोसेस करना है, आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel learn money online पर। दोस्तों, टेलीग्राम चैनल को अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। और इसी टेलीग्राम पर आपको OEX में जो स्टेप्स, जो टास्क करने हैं उसके सभी लिंक आपको इसी टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे। और इस टेलीग्राम चैनल पर आपको सबसे ऊपर पिंड मैसेज का बटन है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप यहाँ से जो भी स्टेप आप वीडियो में देखेंगे वो स्टेप इजीली आप यहाँ से कर सकते हैं। इसलिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टेलीग्राम पर ही वो सभी लिंक आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो चलिए मेन टॉपिक पर चलते हैं। क्या स्टेप आपने करने हैं और कैसे वो स्टेप आपके कंप्लीट होंगे। सबसे पहली बात, आपको जो लिंक यहाँ पर हम बताएंगे वो लिंक आपको हमारे टेलीग्राम पर ही मिलेंगे, पिंड मैसेज में आपने चेक करना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आपने टेलीग्राम से लिंक लेना है, नेटवर्क के नाम से लिंक मिलेगा, पहला लिंक होगा, ठीक है। उस लिंक को आप कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद आपको जाना होगा मेटामास्क पर, ठीक है। तो ये मेटामास्क हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। दोस्तों, स्टेप एक एक बहुत ध्यान से देखिएगा, कोई भी गलती नहीं करनी है। कोई भी अनर्गल लिंक से आप अपने मेटामास्क में कोई भी एक्टिविटी करने से बचें, नहीं तो आपके पास जो कोर हैं वो कोर भी आपका लॉस हो सकता है। इसलिए आप हमारे टेलीग्राम पर जो लिंक दिए गए हैं उन्हीं लिंक से आपने सभी स्टेप्स को फॉलो करना है। यहाँ पर हमारा मेटामास्क ओपन हो चुका है। OEX core की ब्लॉकचेन पर काम करेगा। तो सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पर कोर ब्लॉकचेन होनी चाहिए और आप उसी वॉलेट को यूज कर सकते हैं जिस वॉलेट में आपने कोर को क्लेम किया है। तो पहला पॉइंट ये हो गया, कोर ब्लॉकचेन होना चाहिए।
टेस्ट नेट को क्लेम करने के लिए आपके कोर वॉलेट में कुछ कोर होने चाहिए। क्लेम करने के लिए आपको कोर में गैस फीस देना पड़ेगा, उसके बाद ही आप क्लेम कर सकते हैं। स्वाइप करने के लिए आपका यूएसडीटी है, इसी में से गैस फीस कट जाएगा और आपका स्वाइप हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे बटन मिलेगा ब्राउज़र का, ध्यान से देखिए यही बटन है ब्राउज़र का, इस पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर आपको यहाँ पर होम लिखा हुआ है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे क्रॉस का एक बटन है, इस पर आप क्लिक कर देंगे। टेलीग्राम से पहला जो लिंक लिया है उस लिंक को यहाँ पर पेस्ट कर देंगे और पेस्ट करने के बाद इस लिंक को यहाँ से ओपन करते हैं, ठीक है। ये ओपन हो रहा है और आपके सामने सब कुछ लाइव करके यहाँ पर दिखाने वाले हैं, ठीक। यहाँ पर आपको सबसे पहले वॉलेट को कनेक्ट करना है। पहली बार आपके पास ये वाला पेज नहीं आएगा। पहली बार आप इस लिंक से ओपन करेंगे तो आपके पास ये वाला पेज नहीं आएगा। आपके पास यहाँ पर कनेक्ट वॉलेट का बटन आएगा, आपको यहाँ पर वॉलेट को कनेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्विच नेटवर्क, ठीक है। तो इस तरह से भी आपके पास आ सकता है। तो यहाँ पर हम स्विच नेटवर्क पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं OPENEX TestNet दिखाई दे रहा है और नीचे बटन मिल रहा है स्विच नेटवर्क का, इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारा, यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉलेट कनेक्ट हो चुका है। ये आपने पहला स्टेप कंप्लीट किया है। आप यहाँ पर देखेंगे वॉलेट का बटन है, इस वॉलेट पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं ओपन ई एक्स सबसे ऊपर आपको देखने को मिल रहा है। नीचे आप देखेंगे यूएसडीटी दिखाई दे रहा है, ओपन ई एक्स दिखाई दे रहा है, ठीक है। आपको यहाँ पर ये टोकन को ऐड करना पड़ेगा, वो भी मैं आपको अभी बताऊंगा। पूरा वीडियो आप एंड तक देखिएगा। उसके बाद आपने टेलीग्राम से दूसरा लिंक कॉपी करना है। तो दूसरा लिंक कॉपी करने के बाद आपको फिर से ब्राउज़र में आना है, ठीक है। तो ब्राउज़र में आने के बाद यहाँ पर आप एक नया टैब ओपन कर लेंगे। नया टैब ओपन करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नंबर लिखा हुआ है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर प्लस का आइकन है, इस पर दोबारा से क्लिक करेंगे, हमारा दूसरा टैब ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर से आपने यहाँ पर क्लिक करना है, इस साइड को यहाँ से क्रॉस कर देंगे और जो दूसरा लिंक हमने टेलीग्राम से कॉपी किया है उसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे और पेस्ट करने के बाद इसको सर्च करेंगे और सर्च करने के बाद हमारे सामने यहाँ पर फोसेट टेस्ट नेट आ चुका है। यहाँ पर आप देखेंगे कनेक्ट वेब थ्री वॉलेट का बटन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे कोर ब्लॉकचेन आ चुका है, ठीक। और नीचे आप देखेंगे स्विच नेटवर्क का बटन आ चुका है, तो स्विच नेटवर्क बटन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये आपका वॉलेट का एड्रेस आ रहा है और यहाँ पर आप देखेंगे क्लेम टेस्ट नेट USDT आ चुका है। यहाँ से आप USDT को क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। क्लेम करने के बाद आपको एक USDT आपके मेटामास्क वॉलेट में आ जाएगा। यहाँ पर हम वॉलेट पर क्लिक करेंगे और वॉलेट में क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कोर ब्लॉकचेन आ चुका है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, नेटवर्क चेंज करेंगे, थोड़ा सा नीचे आएंगे तो नीचे आपको यहाँ पर OPENEX TESTNET दिखाई दे रहा है, ठीक है। इस पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद इस तरह से आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके पास एक USDT आ चुका है। अभी ये आपका दूसरा स्टेप कंप्लीट हो गया है। अब हमारा जो लास्ट स्टेप है उसको कंप्लीट करना है। उसके लिए फिर से हमें टेलीग्राम पर जाना होगा। टेलीग्राम से तीसरा लिंक कॉपी करना है। फिर से ब्राउज़र पर आएंगे और ब्राउज़र पर आने के बाद यहाँ पर पहले वाले टैब पर जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और हमारा पहला जो टैब है वो सबसे ऊपर आ रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद बैलेंस आप यहाँ पर देख सकते हैं एक USDT देखने को मिल रहा है। नीचे आप देखेंगे OEX दिखाई दे रहा है, ठीक है। यहाँ पर हमें स्वाइप करना है, ठीक है। तो स्वाइप करने के लिए यहाँ पर अमाउंट डालेंगे, 0.05 डाल देते हैं और ये मैंने अमाउंट डाला है और डालने के बाद स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं 0.05 USDT को स्वाइप कर रहे हैं तो हमें OEX कितना मिल रहा है आप यहाँ पर देख सकते हैं, 0.013667 ये OEX token हमें स्वाइप करने पर मिलेगा, ठीक है। तो इसको यहाँ पर हम स्वाइप बटन पर क्लिक करेंगे और स्वाइप पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे और नीचे कन्फर्म। दोस्तों ये टास्क सभी को कंप्लीट करना है, नहीं तो आपको OEX का विड्रॉल लेने में या क्लेम करने में आपको कोई परेशानी खड़ी हो सकती है। इसलिए आप कोई भी रिस्क ना लें, क्योंकि आपकी यहाँ पर एक साल की मेहनत लगी हुई है। दोस्तों यहाँ पर आपको OPENEX token add करने के लिए आपको हमारे टेलीग्राम पर इस टोकन का कॉन्टैक्ट एड्रेस मिल जाएगा। यहाँ पर आपको बटन मिल रहा है इंपोर्ट टोकन का, इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको उस एड्रेस को पेस्ट करना है और पेस्ट करने के बाद आपका open E X token MetaMask में ऐड हो जाएगा। इस टास्क को सभी को कंप्लीट कराएं।